Hello everyone, welcome back to my channel. So episode 11 के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पर यांग सुई को बोलती है, तुमने मुझे आज उठाया क्यों नहीं, पता है मैं ऑफिस के लिए कितना लेट हो गई। तो सुई उसे बोलती है, अब हमें सुबह उठने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब हमारे ऑफिस की टाइमिंग चेंज हो गई है। अब हम सुबह छह बजे नहीं बल्कि सुबह नौ बजे आ सकते हैं और अब हमारी ऑफिस की टाइमिंग नौ से छह हो गई है। और ये बोल के सुई बहुत खुश हो जाती है। यांग शॉक्ड हो जाती है जू शाम तक ऑफिस कैसे रख सकता है क्योंकि वो तो शाम में पिग में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर यांग सोचती है कि हो सकता है कि अभी समर आ रहा है तो सनसेट थोड़ा लेट से होता है समर में, इसलिए शायद उसने शाम के छह बजे तक ऑफिस रखा होगा या कहीं से उसे कंप्लेन तो नहीं मिला, ये सब यांग सोच रही होती है। उसके बाद हमें यहाँ दिखाया जाता है कि सुई सुई यांग को बोलती है कि पता है आज मिस्टर जू ने हमारे इस प्रोजेक्ट को प्रोडक्शन लाइन में भी डाल दिया है, मेरे पिछले छह महीनों की मेहनत बेकार नहीं जाएगी। और सच में मिस्टर जू बहुत ही अच्छे और वो कितने हैंडसम भी है। तो उसके बाद यहाँ पर यांग बोलती है, तुम जो भी बोल रही हो सोच समझ के बोलो, मिस्टर जू अच्छे नहीं है, वो बहुत ही बुरे है। क्योंकि यहाँ पर यांग उससे गुस्सा रहती है मिस्टर जू से, इसलिए वो इस तरह से बोलती है। उसके बाद वो पिक का फोटो बनाती है और बोलती है जू जो है वो बिल्कुल इस पिक की तरह है और वैसे भी अब मुझे उससे कोई लेना देना नहीं, उसके पास तो सब कुछ है, उसके पास उसका प्यार भी है, उसके पास करियर भी है, बट मैं तो इन दोनों में ही फेल हो गई। तो यहाँ पर सुईशु से बोलती है कि तुम कहना क्या चाह रही हो। तो यांग उसे बोलती है, तुम्हें पता है जू को किसी और से प्यार हो गया है, तो अब उसमें मैं क्या कर सकती हूँ और मुझे उस जू से भी अब कोई लेना देना नहीं है, अब मुझे बस अपने करियर पर ध्यान देना है, मुझे एक करियर वुमेन बनना है। यहाँ पर सुईशु उसे बोलती है कि ठीक है ठीक है, इसमें मैं तुम्हारा सपोर्ट करूंगी। उसके बाद यांग बोलती है, वैसे ये सब तुम्हारी वजह से ही हुआ, तुमने ही मुझे इतना ज्यादा मोटिवेट कर दिया था, इसलिए वो मेरी लाइफ से चला गया। सुई उसे बोलती है कि ऐसा कुछ नहीं होता, वो मेरी वजह से नहीं गया, ये तो बस एक एक्सक्यूज है, उसे तो पहले ही किसी और लड़की से प्यार था इसलिए वो उसके पास चला गया। उसके बाद तभी यहाँ पर सुई को जू कॉल करता है और उसे मीटिंग के लिए बुलाता है। तो सुई उसे बोलती है कि मिस्टर जू मुझे बुला रहे हैं, मैं चलती हूँ। उसके बाद यहाँ पर यांग सोचती है, वैसे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की मैनेजर तो मैं हूँ, तो उसे मुझे कॉल करना चाहिए था ना मीटिंग के लिए, तो उसने मुझे कॉल क्यों नहीं किया। उसके बाद वो लोग दोनों घर आ जाते हैं। तो यांग बोलती है सुईसु को कि अभी कितना टाइम हो रहा है, क्या जू अभी तक घर वापस नहीं आया। तो सुईसु से बोलती है कि नहीं, आज हो ग्रुप में सिंगिंग सेरेमनी होने वाली है तो शायद वो वहीं पर गया है और उसके बाद वहां पर पार्टी भी होने वाली है। तो यहाँ यांग सोचती है कि आखिर जू शाम तक बाहर कैसे रह सकता है। उसके बाद सुईसु से बताती है कि हमने हुआंग टेक्नोलॉजी के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है तो हमें भी बाहर जाकर सेलिब्रेट करना चाहिए, है ना। तो यांग उसे बोलती है कि नहीं, हमारा हुआंग ग्रुप से क्या लेना देना, हम क्यों सेलिब्रेट करें। तो सुईसु से बोलती है हमारा जो प्रोजेक्ट है वो प्रोडक्शन लाइन में बस हुआंग ग्रुप की वजह से ही गया है, हुआंग ग्रुप की जो सीईओ है उससे तुम जलती हो, बट उन्होंने जो हमारे कंपनी के लिए सपोर्ट किया है उसे तो हम डिनाई नहीं कर सकते ना। टीवी पर भी न्यूज आ जाता है कि ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स और हुआंग ग्रुप का कॉपरेशन स्टार्ट होने वाला है और बहुत ही जल्द पार्टी भी स्टार्ट होने वाली है। तो यहाँ पर दोनों बैठकर उस न्यूज को देखते हैं। उसके बाद यहाँ पर हो और जू दोनों ही इस सेरेमनी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर यांग सोचती है कि सनसेट तो हो चुका है, ये पिक क्यों नहीं बना अभी तक। तो उसके बाद तभी उसे याद आता है जब वो और हो एक दूसरे से रेस्टोरेंट में मिले थे तो हो ने शायद उसे किस किया था, इसलिए शायद उसे उसका ट्रू लव मिल गया होगा और उसकी ये श्राप खत्म हो गई होगी। ये सोचकर यांग सैड हो जाती है। सोचती है कि शायद मैं जू का ट्रू लव नहीं थी, उसने तो अपने ट्रू लव को पहले ही ढूंढ लिया था, उसकी ट्रू लव तो हो थी। उसके बाद तभी यांग देखती है कि न्यूज में ये छपा है कि हो और एक बहुत बड़ी रिच सीईओ की इंगेजमेंट हो गई है। तो यहाँ पर दोनों सोचती है कि वो रिच सीईओ जरूर जू ही होगा। तो यहाँ पर यांग को लगता है कि दोनों को इंगेजमेंट भी हो गई है। तो यहाँ पर सुइसु से बोलती है कि तुम थोड़ा सा वेट कर लो, जब जू आएगा तो तुम खुद ही इसके बारे में उससे पूछ लेना। बट यांग बहुत सैड हो जाती है। उसके बाद हमें यहाँ दिखाया जाता है कि जू यहाँ पर बाहर आता है पार्टी से और वो बहुत खुश होता है और बोलता है कि फाइनली मैं फ्री हो गया इस श्राप से। और वो जब फोटो ले रहा होता है तभी हो आती है और वो भी उस फोटो में अपना हाथ रख देती है और उसका फोन छीन लेती है और बोलती है कि चलो चलो मुझे ये फोटो सेंड कर दो। उसके बाद जू उसे बोलता है तुम ये फोटो को डिलीट कर देना ताकि लोगों को मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो हम दोनों को लेकर के। वैसे मैंने तुम्हें अभी तक कॉन्ग्रेचुलेशंस नहीं बोला ना। हो उसे बोलती है कि तुम मुझे क्यों कॉन्ग्रेचुलेट करोगे। तो उसे बोलता है तुम्हारी एंगेजमेंट हो गई ना तो उसके लिए मैं तुम्हें कॉन्ग्रेचुलेशंस बोल रहा था। सेरेमनी के बाद मैंने तुम्हारे हाथ में ये रिंग देखी तो मुझे याद आया। तो यहाँ पर हो उसे बोलती है कि अगर मैं ये बोलूं कि ये रिंग एंगेजमेंट की नहीं है बल्कि हमारे और तुम्हारे कंपनी के साथ में मिलकर काम करने की है। उसके बाद वो बोलती है कि वैसे उस दिन जब हम लोग दोनों डांस कर रहे थे तो मुझे याद आया जिस तरह से तुम मुझे पहले देखते थे जब हम लोग यूनिवर्सिटी में थे, तुम अब मुझे उस तरह से नहीं देखते और उस टाइम तुम मुझे लाइक करते थे, है ना। तो जू उसे बोलता है कि ये तो बहुत साल पहले की बात है। उसके बाद जू उसे बोलता है अच्छा एक बात बताना, अगर मैं पिग होता तो क्या तब भी तुम मुझे लाइक करती। तो हो उसे बोलती है कि ये तुम क्या बोल रहे हो। तो जू उसे बोलता है कि अगर मैं सुबह एक इंसान रहता और रात होते ही मैं एक पिग में कन्वर्ट हो जाता तो क्या तब भी तुम मुझे लाइक करती। हो उसे बोलती है कि ये तुम क्या पूछ रहे हो मुझसे, क्या तुम्हें लगता है कि मेरे पास इतना टाइम होगा कि मैं एक पेट को पाल सकूं। तो यहाँ पर जू उसे बोलता है कि हाँ मुझे तो ये बात पता था, बट एक इंसान मेरी लाइफ में ऐसा है जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता मैं एक पिग रहूं या एक ह्यूमन रहूं, वो मुझे उस तरह से ही लाइक करता है जैसा मैं हूँ। और यहाँ पर वो यांग के बारे में बात करता है। उसके बाद उसे बोलता है कि वैसे तुमने मुझे कहा था ना कि मैं चेंज हो गया हूँ, बट मैं चेंज नहीं हुआ हूँ, मैं अभी भी वही जो हूँ जो अपनी बात पर और अपने सारे इरादों पर अड़ा रहता है, और मैं जिस पर्सन की बात कर रहा हूँ वो तुम नहीं हो बल्कि कोई और है। तो यहाँ पर हो उसे बोलती है कि मुझे पता है कि वो कौन है। उसके बाद वो उसे बोलती है और तुम भी मेरे बारे में गलत सोचते थे कि मैं चेंज हो चुकी हूँ, मैं अभी भी वही हूँ जो अपनी बात पर अड़ी रहती है और मेरी फीलिंग्स हमेशा सही होती है। इसके बाद यहाँ पर यांग जू और हो की फोटो देख लेती है, जहाँ पर हो ये लिखे रहती है कि मुझे भी कॉन्ग्रेचुलेशंस और उसको भी कॉन्ग्रेचुलेशंस, मतलब कि जू को। तो यांग ये देखकर और गुस्सा हो जाती है और फोन छोड़कर अपना चली जाती है। तभी यहाँ पर जो उसे मैसेज करता है और बोलता है कि मैं थोड़ी देर में घर आ रहा हूँ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। बट यांग ये मैसेज नहीं देखती क्योंकि वो गुस्से से चली जाती है और फिर सीन यहाँ पर खत्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं जल्द इसका न्यू एपिसोड लेकर के आऊंगी, तो उसके लिए वेट करिएगा। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ।